Hello guys, welcome to the PGMN channel. और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं gravitation चैप्टर का आखिरी लेक्चर, राइट? और जो लास्ट चार लेक्चर्स हुए हैं उसमें आपको काफ़ी चीज़ें समझ में आ चुकी होगी। अब आज डिस्कस करने वाले हैं हम last lecture of the gravitation chapter and the first point is the escape velocity. कौन सा पॉइंट है? The escape velocity. इसके बारे में डिस्कस करने वाले हम एस्केप वेलोसिटी के बारे में, राइट? अब एस्केप वेलोसिटी क्या होती है, मैं एक ब्रीफ आइडिया आपको दे देता हूं कि अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल से, ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर निकलने के लिए हमें जो इनिशियल वेलोसिटी चाहिए होती है उसी को ही हम क्या कहते हैं? Escape velocity. क्या कहते हैं? Escape velocity. Okay, देखो, according to the Newton's third equation of motion, v square v square equals to u square plus 2as. According to the Newton's third equation of motion, v square equals to u square plus 2as. Okay, ये आपको पता है, राइट? अब उस ऑब्जेक्ट की फाइनल वेलोसिटी क्या होगी उस बॉल की, हम मान लेते हैं जीरो, राइट? एक सर्टेन हाइट पे जाने के बाद कितनी होगी? जीरो। एंड वो बॉल जो है वो ग्रेविटी के अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहा है, इसलिए हमें g की वैल्यू भी क्या लेनी, माइनस। यहाँ पे हम एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी क्या लेंगे? माइनस जी लेंगे, राइट? अब यहाँ पर अगर इसी फॉर्मूला के अंदर, इस इक्वेशन के अंदर हम वैल्यूज को पुट कर देते हैं तो हमारे पास s का एक इक्वेशन आता है, s equals to u square upon two g, s equals to u square upon two g. अब यहाँ पे माइनस साइन क्यों लिखा मैंने? Minus sign indicates the opposite direction. आप एक बार, एक बात आपके माइंड में फिट कर लो कि distance is never negative, distance कभी भी निगेटिव नहीं रहता, राइट? अब ये निगेटिव साइन क्यों लिया है? Because हमें क्या इंडिकेट करना है? अपोजिट डायरेक्शन इंडिकेट करनी है। क्या इंडिकेट करना है? Opposite direction. Okay, understood? Then thus higher the initial velocity u, अगर इनिशियल वेलोसिटी ज्यादा होगी इस फॉर्मूला के according, then the larger is the height reach by the ball, है ना? इनिशियल वेलोसिटी जितनी ज्यादा देंगे हम बॉल को, उतनी ही ज्यादा हाइट तक वो बॉल क्या कर सकेगा, पहुंच सकेगा, राइट? जितनी ज्यादा इनिशियल वेलोसिटी उतने ज्यादा हाइट तक बॉल क्या करता है, पहुंच सकता है, राइट? अब The ball is able to overcome the downward pull by the earth and can escape the earth forever and will not fall back on the earth. This velocity is called escape velocity, जो कि मैंने आपको शुरू में ही बताया था। इसका मीनिंग क्या होता है कि उस बॉल को इतनी ज़्यादा एस्केप वेलोसिटी से हम ऊपर फेंके ताकि वो जो बॉल है वो अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल से बाहर निकल जाए, उसी को हम क्या बोलते हैं? एस्केप वेलोसिटी बोलते हैं। उसी को हम क्या बोलते हैं? Escape velocity. और एक बात आपके ध्यान में रखना कि एस्केप वेलोसिटी जो है ये प्लैनेट टू प्लैनेट क्या करती है? डिफर करती है। क्यों? Because her planet की ग्रेविटेशनल फील्ड जो है, ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो अलग-अलग है, राइट। सो हम यहाँ पर किसकी बात कर रहे हैं? अर्थ्स एस्केप वेलोसिटी की। किसकी बात कर रहे हैं हम? अर्थ्स, अर्थ्स एस्केप वेलोसिटी। किसकी बात कर रहे हैं हम? अर्थ एस्केप वेलोसिटी की बात कर रहे हैं, right. Understood? Earth's escape velocity, okay. मतलब क्या कि इतनी तेजी से इनिशियल वेलोसिटी हम दे कि उस इनिशियल वेलोसिटी की वजह से वो इतना ऊपर जाए ताकि वो अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल से ही बाहर निकल सकता है। ओके, यहां तक बात क्लियर है, राइट। अब ये क्या है? ये फॉर्मूला है किसका? एस्केप वेलोसिटी का। किसका फॉर्मूला है ये? एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला है V E equals to under root of two G M upon R. अब ये कैसे आया है, क्यों आया है, इसके बारे में भी हम अगले स्लाइड में डिस्कस करेंगे, राइट। आगे moving to the next slide, देखिए यहां पर उसका डेरिवेशन दिया है, किसका? उस फॉर्मूला का, राइट। अब जब हम सरफेस ऑफ the earth की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं हम? सरफेस ऑफ the earth की बात करते हैं, तो हमारे पास जो काइनेटिक एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी क्या है? Half of M V square का हमारे पास फॉर्मूला है। किसका? काइनेटिक एनर्जी का, half of M V square. Then हमारे पास दूसरा क्या है? क्या है बेटा? पोटेंशियल एनर्जी है। क्या है? Potential energy. Potential energy के बारे में आपको पता होगा, what is this potential energy. अब पोटेंशियल एनर्जी किस तरीके से हम मेजर कर सकते हैं इसके बारे में भी हमने देखा है ऑलरेडी प्रीवियस सेशंस में हमने इसके रिगार्डिंग डिस्कस किया है। तो हमारे पास एक फॉर्मूला बन जाता है G M M upon R. क्या फॉर्मूला बन जाता है? G M M upon R. Okay, अब यहाँ पर m जो है वो क्या है, कैपिटल M उस प्लैनेट का या फिर अर्थ का मास है। उसके बाद ये जो स्मॉल m है ये क्या है, मास ऑफ द ऑब्जेक्ट है, mass of object, right. And capital R क्या है, कैपिटल या आर या फिर स्मॉल are से भी आप उसको डिनोट कर सकते हो, वो क्या है, वो है रेडियस ऑफ दैट प्लैनेट, उस प्लैनेट की क्या है, रेडियस, राइट। अब टोटल एनर्जी हमें कितनी मिलेगी, टोटल एनर्जी कितनी होगी उस ऑब्जेक्ट के पास, के ई टोटल एनर्जी, यहां पर लिखता हूं मैं, total energy equals to, total energy equals to K E plus P E. Total energy कितनी होगी, के ई प्लस पी ई। हम किसकी बात कर रहे हैं, when the object is on the surface of the earth, when the object is on the surface of the earth, so Ke plus PE. Kinetic energy कितनी है बेटा, half of mv square. Kinetic energy कितनी है, half of mv square, so half of mv square. अब माइनस क्यों लिया, बता सकता है क्या कोई कमेंट सेक्शन में? Because we are moving to the opposite direction, इसलिए हमें क्या लेना पड़ेगा, minus G M M upon capital R, minus G M M upon capital R. Okay, then from the principle of conservation of energy, हमारे पास एक प्रिंसिपल है, कौन सा प्रिंसिपल है, principle of conservation of energy का प्रिंसिपल है। कौन सा प्रिंसिपल है, principle of conservation of energy. अब इसके अकॉर्डिंग E1 and E2 दोनों भी क्या होने चाहिए, इक्वल। इसके अकॉर्डिंग E1 equals to E2 होने चाहिए। क्या होने चाहिए, E1 equals to E2। अब किस तरीके से, देन हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, half of M V square equals to, है ना, half of M V square minus G M M upon R equals to zero. इस तरीके से लिख सकते हैं हम, इस तरीके से लिख सकते हैं। ओके, अब आगे हमें क्या फाइंड आउट करना है बेटा, एस्केप वेलोसिटी फाइंड आउट करनी है। और ये जो v है ये क्या है, जस्ट अ मिनट, ये जो v है ये क्या है, एस्केप वेलोसिटी है। ये क्या है, एस्केप वेलोसिटी, राइट। अब हमें किसको फाइंड आउट करना है, एस्केप वेलोसिटी को ही फाइंड आउट करना है। तो सिंपल कैलकुलेशन है, क्या कैलकुलेशन करेंगे हम, I will just change the pen. क्या कैलकुलेशन करेंगे, देखिए यहां पर, just see here, just see here, क्या है, we square यहाँ पे एज इट इज है, यस और नो, यस। अब हमने क्या कर दिया, half M V, half M को मतलब एम अपॉन टू को उस साइड में भेज दिया, राइट। तो क्या मिला हमें, two G M M okay upon R M, यही मिलेगा क्या? यस और नो? ये जो टू है ये ऊपर चला जाएगा और m जो है वो नीचे चला जाएगा and m m get cancel. So हमें क्या मिलेगा? V square escape equals to minus two G M upon R. क्या मिलेगा? V square escape velocity equals to minus two G M upon R. Okay, understood? यहां तक बात क्लियर है। अब सिंपली क्या करेंगे इसका, V escape equals to under root of, under root of two, यहाँ पे माइनस साइन नहीं आएगा, उधर जाके प्लस हो जाएगा, सॉरी फॉर that, उधर जाके, अ, प्लस हो जाएगा। So under root of two G M upon R, वही फॉर्मूला मिल गया क्या? यस और no? So we got the formula of escape velocity. हमें किसका फॉर्मूला मिल गया? एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला यहाँ पर मिल गया है। ओके, अंडरस्टूड, यहाँ क्लियर है। ओके, अब इसको आगे भी सॉल्व कर सकते हैं। कैसे? सिंपल वैल्यूज डाल दो इसके अंदर। हमें g पता है, g की वैल्यू पता है, मास ऑफ द अर्थ पता है, रेडियस ऑफ द अर्थ भी पता है, उसकी वैल्यूज डाल दो। उसका अगर रूट लेते हैं हम, उसका अगर रूट लेते हैं तो हमारे पास कितना वैल्यू आता है? 11.2 kilometre per second. This is the escape, this is the, this is the escape velocity, escape velocity of the earth. ये क्या है? Escape velocity of the earth. अब ये आपको कर, आपको करके देखना है। आपको जी की वैल्यू पता है, मास ऑफ द अर्थ पता है, रेडियस ऑफ द अर्थ पता है, ओके, और उसका ही सिर्फ आपको कैलकुलेशन करके रूट लेना है। जो भी वैल्यू आएगी वो कितनी होनी चाहिए? 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। आपकी वैल्यू जो है वो मीटर पर सेकेंड में आएगी, उसको आपको किलोमीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ओके, अंडरस्टूड यहाँ तक। अब एस्केप वेलोसिटी हमें समझ में आ चुकी होगी, यानी कि इसके ऊपर से हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि किसी भी रॉकेट को अगर ऊपर भेजना है, ग्रेविटेशनल पुल से बाहर निकलना है, अर्थ से एस्केप करना है, तो उस रॉकेट की इनिशियल वेलोसिटी कितनी होनी चाहिए? 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। देखो हम गाड़ी चलाते हैं ना, गाड़ी जब 60 पे जाती है तो मजा आता है, 60 से 70 तक जाती है तो और मजा आता है, 70 से 80 तक जाती है तो फिर और ज्यादा मजा आता है, है ना। लेकिन उसका इंपैक्ट एक्सीडेंट होने के बाद समझता है, है ना। तो वो स्पीड 80 किलोमीटर पर आवर की स्पीड वो भी बहुत ज्यादा लगती है, ज्यादा महसूस होती है। 100 तो बहुत ज्यादा महसूस होती है अगर आप स्पेशली टू व्हीलर चला रहे हो तो, राइट। तो 100 120 जो है ये हाईएस्ट लिमिट है सड़क पे गाड़ी चलाने की, राइट। लेकिन वो, वो क्या यूनिट में लेते हैं हम? किलोमीटर किलोमीटर पर आवर में लेते हैं। किसमें लेते हैं हम उसको? किलोमीटर पर आवर में लेते हैं। लेकिन यहाँ पर कितना वैल्यू है? 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। अब आवर में कितना होता है ये आप कैलकुलेट कर लो। अभी eleven point, eleven point two into sixty into sixty, अब ये कैलकुलेट कर लो आप कितने, कितने आवर किलोमीटर पर आवर की स्पीड आपको चाहिए ताकि वो रॉकेट जो है वो अर्थ से एस्केप कर सके। उसी को हम क्या बोलते हैं? एस्केप वेलोसिटी बोलते हैं। उसी को हम क्या बोलते हैं? Escape velocity of the planet. या फिर हम यहाँ पर किसके बारे में बात कर रहे हैं? Escape velocity of the earth. Understood? Escape velocity का कंसेप्ट समझ में आ गया? ये फॉर्मूला हमने किस तरीके से डिराइव किया है आपको समझ में आ चुका होगा। यस और नो कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ। ये फॉर्मूला आपको समझ में आ चुका होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। Okay, you can take the screenshot of this if you want. Okay, done. आगे moving towards the next slide. Okay, अब क्या है, थोड़ा सा अलग कंसेप्ट है। क्या है? At infinite distance from the earth, earth से अगर हम इन्फिनाइट डिस्टेंस के ऊपर है तो एस्केप वेलोसिटी जो है वो कितनी आनी चाहिए? जीरो। कैसे? अब काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी इन्फिनाइट डिस्टेंस पे? At infinite distance the object has a zero kinetic energy. कितनी होगी? जीरो। एंड यहां पर नीचे अगर हम रेडियस लेते हैं तो रेडियस ऑफ द अर्थ के केस में हमें क्या लेना पड़ेगा? इन्फिनाइट। तो यहाँ पे अगर नीचे इन्फिनिटी है तो anything divided by infinity equals to क्या हो जाता है? जीरो। सो के ई, के ई भी क्या है? जीरो। एंड पी ई यानी कि पोटेंशियल एनर्जी भी क्या है? Zero. And zero plus zero equals to zero. Therefore at infinite distance, at infinite distance the escape velocity, at infinite distance the escape velocity is zero. Distance at infinite distance from earth, the escape velocity is zero. Escape velocity क्या होगी? Zero होगी। Yes or no? Yes. Okay, moving to the next slide. हम चैप्टर के एंड की तरफ बढ़ रहे हैं। ध्यान से वीडियो को, लेक्चर को देखिए, समझिए। ओके, अब हम क्या देखने वाले हैं, वेटलेसनेस इन स्पेस। स्पेस के अंदर वेटलेसनेस महसूस होता है, मतलब क्या कि अपना वजन जो है वो ऐसा लगता है कि खुद को वजन ही नहीं है। मतलब जैसे एक गुब्बारा होता है तो गुब्बारे की तरह हमें महसूस होता है कि हम खुद एक गुब्बारा है, एक बलून है, राइट। बलून की तरह हम स्पेस में क्या करते हैं, इधर उधर फ्लोट करते हैं स्पेस, अ, स्टेशन के अंदर, राइट। तो ये क्या है, ये क्या फिनोमिना है और ऐसा क्यों होता है, इसके बारे में भी काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो क्या लिखा है फर्स्ट पॉइंट में, क्या लिखा है, the spacecraft is at a higher, the spacecraft is at a at height from the surface of the earth, the value of G there is not zero. देखो स्पेसक्राफ्ट तो जो सरफेस ऑफ अर्थ से काफी ऊपर होते हैं, लेकिन क्या वहां पर जी की वैल्यू जीरो है? Definitely no. At that point the value of G is not a zero. In the space station, मतलब जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन नासा ने वगैरह छोड़े है ऊपर, वहाँ पे लोग तीन तीन लोग, मतलब जो, अ, साइंटिस्ट है, जो रिसर्च करने वाले लोग हैं, एस्ट्रोनॉट्स है, वो वहाँ पे तीन चार छः महीने रहते हैं, धरती पर वापस आते हैं, फिर दूसरी टीम वहाँ पे रहने के लिए जाती है। तो इस तरीके से स्पेस स्टेशन जो है वो नासा ने ऊपर छोड़े हुए हैं, राइट। तो क्या बताया जा रहा है, in the space station the value of G is only 11%. Space station में वैल्यू ऑफ जी कितनी रहती है, only 11% less than its value on the surface of the earth. मतलब अर्थ के ऊपर जितनी वैल्यू हम लेते हैं that is approximately 9.8 metre per second square, right. अब इसकी वैल्यू जो है वो 11%, लगभग लगभग 11% ही क्या रहती है, लेस रहती है। मतलब ज़्यादा कुछ डिफरेंस यहाँ पे नहीं आने वाला। 11% का मतलब कितना हो सकता है यहाँ पर, लगभग 8.5 के आसपास मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, जो कि हमने कल के चार्ट में भी मेरे ख्याल से देखा था, है ना, लगभग 8 के आसपास, 8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के आसपास। तो इतना कुछ डिफरेंस तो नहीं है ग्रेविटी के अंदर, लेकिन फिर भी हमें क्या महसूस होता है, वेटलेसनेस महसूस होता है स्पेस के अंदर। अब इसी के बारे में थोड़ा डिटेल में बात करेंगे और इसी का रीजन फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे अगले पॉइंट के अंदर। क्या लिखा है बताओ। Thus the height of spacecraft is not the reason for their weightlessness. इसका मतलब क्या बोल सकते हैं हम कि स्पेसक्राफ्ट कितनी ऊंचाई पर है ये उसका रीजन नहीं है। किसका रीजन नहीं है? वेटलेसनेस का रीजन नहीं है। तो फिर their weightlessness is caused by their being in the state of free fall. अब फ्री फॉल क्या होता है इसके बारे में काफ़ी अच्छे से हमने डिस्कस किया है। अब उनके वेटलेसनेस के पीछे का रीजन क्या है कि वो किसमें है, फ्री फॉल में है। किसमें है? फ्री फॉल में, राइट। अब the only force acting on it is the gravitational force of the earth and therefore it is in the free fall. देखो हमने सबसे पहले ये पढ़ा था कि ग्रेविटेशनल, फर्स्ट लेक्चर में मेरे ख्याल से पढ़ा था कि ग्रेविटेशनल फोर्स जो है this is the weakest force. Gravitational force क्या है? वीकेस्ट फोर्स है, सबसे कमजोर फोर्स है, राइट। अब जब वो फ्री फॉल के स्टेट में होते हैं तो फ्री फॉल के बारे में भी हमने एक चीज पढ़ी थी कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर फ्री फॉल में है तो वो उसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ कौन सा फोर्स एक्ट होगा? ग्रेविटेशनल फोर्स। कौन सा फोर्स एक्ट होगा? ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट होगा, राइट। अब अगर सिर्फ उनके ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट हो रहा है, there is no friction, there is no air resistance, there is no buoyant force in the space, actual space में, तो ग्रेविटेशनल फोर्स वैसे तो पहले से ही कमजोर है, है ना। हमने क्या बोला था, gravitational force is the very weak force, लेकिन उसको स्ट्रेंथ किससे मिलती है? Because of the higher masses of the planets, higher masses of the planets की वजह से। तो डेफिनेटली अगर इतना वीक फोर्स उनके ऊपर एक्ट हो रहा है, that is the gravitational force, तो वो किस स्टेट में है? फ्री फॉल के स्टेट में है। और फ्री फॉल के स्टेट में ही उनको क्या महसूस होता है? वेटलेसनेस महसूस होता है। क्या महसूस होता है? वेटलेसनेस। आ गई बात समझ में? अब वेटलेसनेस क्यों होता है, इसका रीजन समझ में आ गया? यस और नो कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ, राइट। अब हर प्लैनेट के ऊपर जैसे जैसे आप जाओगे तो हर प्लैनेट की ग्रेविटी अलग रहती है, राइट। तो उसकी एस्केप वेलोसिटी भी अलग रहेगी, ओके। और उसके साथ साथ फ्री फॉल का कंसेप्ट भी थोड़ा अलग रहेगा, okay. Then last numerical is there, very small numerical. What is this? देखो एक बार न्यूमेरिकल को ध्यान से देखो क्या लिखा है। Calculate the escape velocity on the surface of the moon given the mass and radius of the moon to be 7.34 10 1022 kg and 7.477 uh, 1.74 into 10 106 meter respectively. देखो हमें यहाँ पर एस्केप वेलोसिटी कैलकुलेट करनी है, किसके कंडीशन में? मून के कंडीशन में, मून के केस में हमें एस्केप वेलोसिटी को कैलकुलेट करना है, राइट। अब मास ऑफ द मून क्या है? M equals to 7.34 into 1022 kg, right? And radius of the moon कितना है? 1.74 into 106 meter, right? अब आपको सिर्फ क्या करना है, इसके अंदर वैल्यूज को पुट अप करना है। क्या करना है? वैल्यूज को पुट अप करना है। तो एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या है हमारे पास? V escape equals to under root of 2g capital M upon R. This is the formula for the escape velocity of any planet. किसी भी प्लैनेट के एस्केप वेलोसिटी के लिए हमारे पास ये क्या है? फॉर्मूला है, राइट।
अब इस फॉर्मूला के अंदर सिर्फ और सिर्फ हमें क्या करना है, वैल्यूज को पुटअप करना है, राइट। ये ten raise to twenty two है, ये क्या है ten raise to twenty two and ये टेन रेस टू क्या है सिक्स है। ओके, ये आपको समझना चाहिए क्योंकि टाइपिंग में उतना वो आता नहीं है। Okay, then I will just put the values two into capital G जो है six point six seven into ten raise to minus eleven, कितना है six point six seven into ten raise to minus eleven, six point six seven into ten raise to minus eleven, right. Then mass of the moon क्या है seven point seven point three four into ten raise to twenty two. Mass of the moon कितना है seven point three four into ten raise to twenty two. Then radius of the moon कितना है one point seven four into ten raise to six, कितना है one point seven four into ten raise to six. ये बात क्लियर है? इसको फटाफट से सॉल्व करो। कैसे करोगे, कैसे करोगे सॉल्व इसको? देखो भला, अब यहाँ पे बाईस में से ग्यारह चले गए, कितने बचे? ट्वेंटी टू माइनस इलेवन, कितने? इलेवन बचेंगे, right. So two multiplied by six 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 point six seven multiplied by ten raise to क्या लिखूं eleven multiplied by seven point three four upon, upon में क्या है one point seven four into ten raise to six. यहाँ तक बात क्लियर है। अब ये टेन रेस टू सिक्स ऊपर जाने के बाद क्या हो जाएंगे ten raise to minus six. ये सिंपल सिंपल अरेंजमेंट है, ये आपको आनी चाहिए। मैं थोड़े बहुत स्टेप्स आपको करके दिखाऊंगा, पूरा आपको सॉल्व करना है। Okay, this is what, this is the surface of the moon. ये क्या है, मून सरफेस है। ये इमेज काफी हिस्टोरिक है, ये इमेज के बारे में आपको बताऊंगा ये न्यूमेरिकल होने के बाद। ओके, देयरफॉर देखिए two into two into six point six seven into, अब इलेवन में से छः गए, कितने बचे, कितने बचे पाँच, है ना। सो क्या लिखूं यहां पर मैं ten raise to five into seven point three four, right. Two into six point six seven into ten raise to five into seven point three four, okay, upon क्या लिखना पड़ेगा अभी one point seven four upon one point seven four, right. अब इसके पॉइंट्स हमें निकालने हैं, तो पॉइंट्स किस तरीके से निकाले जाते हैं ये आप मुझे बताओगे अब, राइट।
और सॉल्व करके आपको इसका आंसर निकालना है, जो आंसर आपके बुक में भी दिया है। कितना आएगा answer? Two point three four, uh, two point three seven, two point three seven kilometre per second. कितना आएगा? Two point three seven kilometre per second. This is the, this is the, यहाँ पे नीचे लिखना पड़ेगा, क्या लिखना पड़ेगा? ओके, किधर गया ये? हम्म, उधर गया। ओके, क्या लिखना पड़ेगा अलग पेन से? Okay, this is the, this is the escape velocity, escape velocity of the moon. ये क्या है? Escape velocity of the moon है। You can take the screenshot of this. Yes, okay, you can take the screenshot. Okay, hope you have taken the screenshot and understood this numerical. This is very short, simple, sweet numerical. Okay, अब ये जो इमेज है इसके बारे में भी, अ, मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो है ये अर्थ की इमेज ली गई है मून से, है ना। The image of earth from the moon. यहाँ पे मतलब धरती के ऊपर हम क्या बोलते हैं कि सूरज उगता है, धरती के ऊपर चांद उगता है, ऐसे हम बोलते हैं, है ना। तो, अ, यहाँ पर मून के ऊपर क्या होता है? अर्थ अराइजेस, वहां पे धरती उगती है, वहां पे अर्थ जो है, पृथ्वी जो है वो उगती है मून के ऊपर। Okay, that is very interesting phenomena. तो इंसान चांद तक जा चुका है और हमारे भारत ने भी बहुत बढ़िया, अ, कम बजट में, लगभग हॉलीवुड की फिल्म जिस बजट में बनती है 600-700 करोड़ में, उस बजट में हम चांद तक पहुंचे हैं। तो हमारे इंडिया का तो कोई जवाब नहीं है, कोई भी ऐसी संस्था नहीं है पूरी दुनिया में जो कि बजट के मामले में, इफिशिएंसी के मामले में और मिशन सक्सेस रेट के मामले में हमको चैलेंज कर सके, राइट। बाकी संस्थाएं भी गई थी, जैसे कि नासा है, उसके बाद में रॉसकॉस्मॉस है रशिया का, वो संस्थाएं भी चांद पर गई थी, लेकिन वहां तक जाने से पहले उन्होंने काफ़ी ज़्यादा मिशंस को फेल किया है, काफ़ी ज़्यादा मिशंस में वो फेल हुए हैं, बहुत सारे लोगों की वहाँ पे जान भी चली गई है। In fact in the Apollo 11 mission लगभग 13 से 14 लोग मारे गए हैं उसमें टेस्टिंग के दौरान ही, right. So that is the, uh, fact regarding to the ISRO, that is Indian Space Research Organisation. Okay, hope you understand all the concepts of this chapter gravitation. If you have any doubt, if you have any query, then you can uh, free to ask me in the comment section. Please do the like button, please share.
Video with your friends. They can take the help of this uh, small notes. They can read this presentation. You also can read this presentation and you can achieve the great success in your board examination. Thank you so much guys. Please subscribe PGMN YouTube channel. Thank you.